नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक मैं आपको बताऊंगी कैसे सीमा हैदर कर रही है वर्लकप में भारत की जीत के लिए दूआए अबस्कार में हुग आपके साथ अमिद्गर शुकला मैं आपको बताऊंगा हमास को ओल आउट करने का इसराइल का क्या है प्लाण वर्ल कप में पाकिस्तान के हार के बाद सीमा हैदर की खुशी का ठिकाना नहीं है सीमा का कहना है अब भारत को वर्ल कप जीतने से कोई नहीं रोख सकता आजकल सीमा हैदर की खुशी का ठिकाना नहीं है इधर टीम इंडिया एक के बाद एक मैच जीत रही है और दूसरी तरफ सीमा हैदर जशन पर जशन मना रही है कोहली के हर चौके पर सीमा जूम उठती है रोहित के हर चक्के पर लड़ू बाट आती है और बुमरा के हर विकेट पर भारत माता की जै बोलने लगती है भारत पाकिस्तान मैच से पहले तो सीमा हैदर भारत की जीत के लिए दुआई मांग रही थी वो पूजा पाठ में जुट गई थी और जब भारत की जीत हुई तो मानो सीमा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा भारत की जीत के बाद सीमा ने पूरे महले में मिठाई बाटी और जम कर नारे लगाए सीमा ने एक वीडियो भी रिलीज किया है पूरे भारत की जीत की बधाई भारत के गुजरात के एमदाबाद के इस्तिहातिक स्टेडियूम मोदी जी के स्टेडियूम में लगादार अपनी किरकेट में अपनी जीत को बना के रखा है और खेल भावनाओं से जीता है और मोदी जी के साशन काल में खेलो इंडिया जीतो इंडिया और हमने अपनी खुशी अपने भाई डोक्टर एपी सिंग अपने परिवार अपनी महले वालों के साथ मनाई सीमा का कहना है कि टीम इंडिया ही वर्ल्ड कप जीतेगी और इसकी सबसे बड़ी वज़ा है भारत सरकार सीमा हैदर के मुताबेक मोधी सरकार खेलों को बढ़ावा दे रहे हैं भारत में खिलाडियों को अच्छी सुविधाय दी जा रही है यही वज़ा है कि भारत में खेलों को बढ़ावा मिल रहा है और भारत सभी खेलों में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है बात एशिया कप की हो या फिर क्रिकेट वर्ल्ड कप की पिशले कुछ महीनों से सीमा भारत के लिए जश्न मनाने का कोई मौका नहीं छोड़ती चन्रियान के सफलता के दोरान भी सीमा हैदर ने जम का जश्न मनाया था यही नहीं सीमा हैदर हर भारतिय त्योहर भी पूरे रिती निवास के साथ मनाती है ट्रिकेट की सीमा हैदर पहले से ही दिवानी है सीमा पाकिस्तानी है लेकिन अब वो खुद को हिंदुस्तानी बताती है और टीम इंडिया के लिए चीयर करती है सीमा का कहना है कि टीम इंडिया ने पाकिस्तान को हर मामले में करारी हार देकर साबित कर दिया है कि वर्ल्ड कप भारत ही जीतेगा न्यूज 18 के लिए नॉडा से हिमान्शु शुकला की रिपोर्ट